Good morning students, welcome to our channel RDS Group of School Students, कल की वीडियो मैंने आपकी यहां तक की पोयम एक्स्पेन की थी आज की वीडियो मैं आपको इस स्यागी जो पोयम है वो एक्स्पेन करेंगे बहुत मन से खुस हो चला आज चेला कहा आज नियोता चकुंगा अकेला मगर आके पहुचा तो देखा जमेला वहां तो जुड़ा था अजब एक मेला बहुत खुस चेला मनी मन बहुत खुस हुआ क्यों क्योंकि जो राजा थे उन्होंने उसे बुलाया था उन्होंने सोचा कि राजा ने मेरे नियोता भेजा और मैं जाकर के अकेले वहाँ पर नियोते में माल चानूंगा यानि माल मतलब जो वहाँ का वेंजन जो स्वाधिस्ट वेंजन बने होगे उन्हें खाऊंगा वहां तो जुड़ा था आजब एक मेला वहां जाकर उसने देखा कि वहां पर बहुत सारी लोग जैसे सरकस के आसपास कई लोग खड़े वोते हैं उसे तरीके से वहां पर एक मेला जमा हुआ था ना नेक्स्ट पेस भी देखिए या मोटी है गर्दन इसे तुम बढ़ाओ कहा राजा ने इसको फासी चड़ाओ कहा चेले ने कुछ खता तो बताओ कहा राजा ने चुप न बखबख मचाओ या मोटी है गर्दन तुरंत वहां पर गया और जो संतरी था उसने कहा महाराज इ इसे राजा से कहा राजा ने कहा इसे तुरंत फासी पर चड़ाया जाए कहा चेले ने चेले ने तुरंत कहा मेरी गलती तो बताओ मुझे क्यों फासी पर चड़ाया जा रहा है राजा ने कहा चुप बखबख न मचाओ राजा ने कहा चुप हो जा एक दम कोई भी बात मत मगर था ना बुद्दू था चालाक चेला मचाया बड़ा ही वहाँ पर जमेला कहा पहले गुरू जी के दर्सन कराओ मुझे बाद में चाहे फांसी चाहो मगर जो चेला था वा बुद्धू नहीं था उसने कहा कि मुझे मरने से पहले मेरे गुरू जी के दरसंकराओ मुझे मरने से पहले मुझे अपने गुरू जी से मिलना है उसके बाद में मुझे फांसी चड़ा देना गुरू जी बुलाए गए जट से वहाँ पर की रोता था खड़ा था जहाँ पर गुरू जी ने चेले को आकर बुलाया तुरंत कान में मंत्र कुछ गुन गुनाया वहाँ पर जट से गुरू जी को बुलाया गया और चेला वहाँ पर खड़ा खड़ा रो रहा था तुरंती गुरू जी ने चेले के कान में एक मंत्र फुका यानि कोई बात बताई जगड़ने लगे फिर गुरू और चेला मचा उनमें धक्का बड़ा रेला पेला रेल पेला गुरू ने कहा फांसी पर मैं चड़ूंगा कहा चेली ने फांसी पर मैं मरूंगा यानि दोनों ही आपस में जगडा करने लगे और कहने लगे पहले मैं फांसी चड़ूंगा हटाए ना हटते अड़े ऐसे दोनों चुटाए ना चुटते लड़े ऐसे दोनों बड़े राजा का फोरण कहा बात क्या है गुरू ने बताया कारामात क्या है दोनों यानि दोनों इस तरह से लड़ रहे थे कि एक पास यानि एक दूसरे के पास से हटी नहीं रहे थे तो राजा ने तुरन बताया कि मतलब मामला क्या है मुझे बताओ चड़ेगा जो फांसी महूरत है ऐसी ना ऐसी महूरत बनी बढ़िया जैसी वा राजा नहीं चक्रवती बनेगा इस संसार का छतर उस पर तनेगा गुरु ने तुरन बताया कि जो भी फांसी पर चड़ेगा वा उसके सर पे चक्रवती राजा कहें चक्रवती नहीं ताकतवर राजा अच्छा राजा सुयस्वी राजा का छतर उसके उपर चड़ेगा कहा राजा ने बात सचे गर यही गुरू का कत्न जूटा होता नहीं है कहा राजा ने फांसी पर मैं चड़ूँगा इसी दम फांसी पर मैं टंगूँगा यह बात सुनकर राजा तुरंत लालच में आ गया और उसने क्या कहा कि कोई बात नहीं इस पे कोई फांसी नीच रहे कि इस पे मैं फांसी चड़ूंगा ताकि चक्रवती का जो ताज हो मेरे सर पे सज जाएगा राजा ने कहा मुझे फांसी पर टांगों मैं फांसी पर टांगूंगा चड़ा फांसी पर राजा बजा खुब बाजा प्रजा खुश हुई जब मरा मुर्क राजा बजा खुब घरगर बधाई का बाजा थी अंदेर नगरी था अन्भुज राजा जब राजा फांसी पढ़ गया तो पूरे राज में प्रशनिता सी फैल गई और सभी लोग गाने गाने लगे बधाईयां बजने लगी कि जो मुर्क राजा था वा मर गया है थी अंधेर नगरी अंधेर नगरी थी और अन्भुज राजा था ज्यानी राजा था स्टुडेंट्स एक कविता के राइटर हैं मिश्टर सोहन लाग दुवेदी जी तो आई होप आप सभी कोई समय में आ गया होगा अगर आपको इस चैप्टर के समय से लेटर कोई भी प्राब्लम तो आप नीचे दिए कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं थैंक्यू है वनाइस टी